असलाव लेक्म दोस्तों मेरा नाम हमिम्डान है रोचिक निव विक्षाफ हाजिर हो दोस्तों अपने स्मार्टफून या लैप्टॉप में इंटरेट का इस्तमाल क्या है तो आपने VPN का नाम तो सुने ही होगा अब यहां पर काफ़ी जाना दोस्तों है ये बात ऊचते है कि VPN के क्या-क्या फायदे है तो friends आज किस वीडियो में हम जानेंगे VPN के क्या-क्या फायदे है या VPN हमें क्यों इंस्टाल करना चाहिए या इससे हम क्या-क्या काम ले सकते है और कौन सा VPN जो है वो हमें इंस्टाल करना चाहिए तो सबसे पहले हम ये बाद जान लेते हैं कि VPN का हमें इस्तमाल क्यों करना चाहिए और इसके क्या फाइद है दोस्तों अगर आपके आसपास कोई भी ऐसा वाइफाई नेटवर्क है जिससे आप क्रेक्टिड है तो आपने देखा होगा कि कुछ ऐसे वाइफाई नेटवर्क है जिनमें कुछ मक्सूस वेबसाइट जो है वो ब्लॉक होती है अब आपने फेस्बुक पे कोई पॉस्ट छेर करनी है या अपने किसी को मैसिस इन करना है तो आप नहीं कर सकते क्योंकि जिसका भी वो वाइफाई नेटवर्क है जिसकी भी आप वाइफाई इस्तेमाल कर रहे है उसने तो वो वेबसाइट जो है वो ब्लॉक की हुई है लेकिन VPN का इस्तमाल करके आप वो website जो है उसको open कर सकते हैं जो भी उस wifi network में block है और दूसरी बात यहाँ पे आप online privacy जो है उसको भी मजीद बेहतर मिना सकते हैं VPN का इस्तमाल करके मतलब आप कोई भी Google पे search कर रहे हैं जो कुछ भी आप search कर रहे हैं जो भी आपका जो internet provider है मतलब ISP है उसके पाथ direct data जाता है और वो अगर चेक करना चाहे तो वो कर सकता है कि आप क्या-क्या search कर रहे हैं लेकिन जैसे आप VPN के साथ connect कर जाते हैं तो आपका IP जो है वो चेंज हो जाता है और जो भी VPN है जिसके server के साथ आप connected है उस तक जो ISP मतलब internet service provider है उसकी रसाई नहीं होती और वो जितना भी data होता है उसको encrypt कर देता है मतलब coding में कर देता है और दूसरी बात यहां पे दू Wi-Fi जो है जो भी free है वो secure नहीं होता तो अगर वो Wi-Fi secure नहीं है तो जाहरी सी बात है जब आपका mobile उसके साथ connected होगा तो आपका mobile भी secure नहीं रहेगा लेकिन अगर आपके पास VPN है और आप उसी time उसको own कर लेते हैं तो आपका mobile phone है वो secure हो जाएगा क्योंकि जो आपकी IP है ज मतलब वो coding में जाएगा encrypt हो जाएगा और कोई भी ISP उस तक रसाई हासल नहीं कर सकता आपका data जो है वो बिलकुल secure होगा दोसो virtual private network मतलब VPN का इस्तमाल करकि आप hacking का जो online डर होता है उसको काफी अधक कम कर सकते हैं जैसा कि आप जानते हैं कि online जब भी आप data transfer कर रहे होते ह कोई भी काम कर रहे होते हैं तो आपके जहन में डर होता है कि hacking की कोई files तो हम install नहीं करें कोई हमारा personal data तो नहीं hack कर लेगा लेकिन जब आप VPN इस्तमाल कर रहे होते हैं जो भी data आप वहाँ पर search कर रहे हैं तो वो बिलकुल secure हो जाता है दोसो VPN इस्तमाल करने से आपका जो IP address है आपका जो data है वो दोनों चीज़ें बदल जाती है पतलब उन दोनों को encrypt कर देता है आपकी IP जो है वो किसी और country के होती है और आपका जो data है उसको वो coding में कर देता है इसलिए mostly जो online companies काम करती है वो VPN का इस्तमाल लाजमी करती है क्योंकि उनका जितना भी data वो transfer करते है एक तुसरे के साथ वो स्क्यार होता है और कि तो फ्रेंड ये थे VPN के बारे में कुछ information दोस्तों चलिए हम यहाँ पर प्लेश्टोर open करते हैं और open करने के बाद हम यहाँ पर चान लेते है कि कौन सा VPN जो है वो हमारे mobile phone के लिए अच्छा है दोस्तों यहाँ पर प्लेश्ट कर दें और यहाँ पर यहाँ पर पास open हो चुकी है आप यहाँ पर इस application का icon देख लिए दोस्तों तक्रीबन 50,000,000 लोगों ने इस application को download कर लिया है और यहाँ पर 4.5 जो है इस application की जो rating है जो के काफी जबरदस है चले हम इस application को यहाँ से install करते हैं और यह तो एक्स VPN हमारे पास install हो चुका है चले हम इसको यहाँ से open करते हैं दोस्तों जैसे आप इस VPN को install करेंगे तो आप जैसे इसको open करेंगे तो हो सकते हैं आपके सामने यहाँ पर option आजाए 7 days के लिए आप इसको trial version इस्तेमाल करें या go to premium तो आपने उसको cancel कर देना है तो आप सब से पहले इस नज़रा रहा होगा उसके साथ ही आपको यहाँ पर select location का option जा है वो नज़रा रहा होगा जिस country के साथ भी आप अपने IP address को connect करना चाहते हैं तो आप उसके उपर क्लिक करके वहाँ से उस IP के साथ connect कर सकते हैं चले मैं आपको बाद में बताता हूँ चले हम वापस जाते हैं और गेर उसके बाद आप यहाँ पर connection request पर okay पर click कर दें तो friends आप देख सकते हैं जैसे मेरा mobile phone VPN के साथ collect हो है तो साथ ही laptop के साथ जो connected दा mobile phone वहाँ से उसी time यह sign note हो चुका है क्योंकि इसकी जो IP है इसका जो server है यह वो change हो चुका है अब इसकी IP जो है वो अलग है अब मैं दूसरे mobile phone से यहाँ पर इसकी जो वीडियो है वो बना रहा हूँ तो आपके सामने यहाँ पर जो start 70 trial आएगा अगर आप चाहते हैं कि आप premium जो virgin है वो install करें तो आप कर सकते हैं लेकिन मैं यहाँ पर इसको cancel करूंगा क्योंकि मैं free का इस्तमाल करना चाहता हूँ उसके बा मैं France पर click कर दिता हूँ और गया तो मेरे पास यहाँ पर option आ चुका है you are securely connected to France छली हम वापिस जाते हैं वापिस जाने के बाद hide your IP पे हम दुबारा क्लिक करते हैं और यहाँ पर हम ip checker पर click करते हैं और गया तो ip checker में आप यहाँ पर IP address जो है वो चेकर सकते हैं कि यह France की IP चलिए हम Google को ऊपन करते हैं और वहां प्य आयपी अड्रेस जो है वह सेरच करते हैं आप यहां पे देख सकते हैं यह ip address same ip address वहां भी आपको शोग रवाय herb हम यहां पे search करते हैं My IP address दोब सो आप यहां पे देख सकते हैं कि same ip address जो हमने पहले फ्रांस का देखा था वही हमारे Google का जो IP अड्रेस है वो शोग कर रहा है इसी तरह आप USA, Germany, Australia या किसी भी ऐसी कंट्री के साथ connected होना चाहती है IP अड्रेस के साथ तो आप इस VPN का इस्तेमाल करके जो कि X VPN है अब वहां पर connected हो सकते हैं चले हम दुबारा यहां पे X VPN में आती हैं और यहां पे protect your data पे क्लिक करते हैं तो यहां पे आप उपर option दे सकते हैं you are securely connected, your data is secure and protected दोसर आप किसे भी social media network का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप यहां पे enjoy all sites पे क्लिक करें यहां पे जितने भी popular apps हैं वो आपको show जाएंगे तो यहां पे आप VPN के साथ connected रहते हुए किसी भी application या किसी भी site का इस्तेमाल कर सकते हैं दोसर अगर आप xvpn download करना चाहते हैं तो इसका जो link है वो आपको इसी वीडियो की description में मिल जाएगा अब वहां पे click करके directly install कर सकते हैं दोसर जब भी आप किसी VPN का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप कोशिश करें कि कोई ऐसा VPN हो जिस भी आपको trust हो अगर आपको लगता है कि जो VPN में आपको उतार हो यह ठीक नहीं तो आप वह VPN इस्तेमाल करें जिस पर आपको trust है क्योंकि कई fake ऐसे VPN भी होते हैं जो आपका personal data है उसको भी hack करने की try करते हैं तो जब भी आप कोई भी VPN इस्तेमाल करना चाहें तो सबसे पहले आप यह चेक कर लें कि यह VPN आपके लिए ठीक है और जब आपको जरूरत हो तब इस्तेमाल करें Take care and Allah Hafiz